तो आज का जो मेरा डिनर है, इतनी टेस्टी और इतना अच्छा कॉम्बो है। तो आज मैं पौष्टिक और स्वादिष्ट दोनों बनाने वाली हूँ। हेलो एवरीवन, वेलकम करती हूँ Preeto Ki Easy Recipes में। तो आज मैं अपने डिनर में बनाने वाली हूँ बहुत हेल्दी रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। जो बच्चे लौकी खाने से कतराते हैं ना, आज उसी लौकी का इतना बढ़िया रेसिपी बनाऊंगी कि आप लोग यकीन नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे हमारे पास एक पका अमरूद था, तो मैंने सोचा कि इसका बनाएंगे चटनी। चटनी और Lauki ka paratha, इसका जो कॉम्बो था ना एकदम परफेक्ट। और ये हमारे पास एक हफ्ते से पड़ी थी लौकी। हमारे घर में Lauki Ki Sabji, लौकी की कोई भी रेसिपी नहीं खाई जाती है, बट आज मैंने सोचा कि ये बनाती हूँ और देखती हूँ सबका रिएक्शन कैसा रहता है। तो सच में बच्चे तो मांग मांग के खाए थे, उनको बहुत पसंद आया था। और आप इसको ना टिफ़िन में भी बना सकते हो, लंच में husband के बना सकते हो। सच में बहुत स्वादिष्ट और मुलायम पराठे बनते हैं और बहुत आसान तरीका है। तो यहाँ पे हमने लौकी को धुल लिया, इसको अच्छे से छीलने के बाद इसको हमने धुल लिया। और जब तक यहाँ पे हमारा अमरूद जो पका वाला है ना, मैंने इसको गैस पर रख दिया है ताकि बढ़िया से ये पक जाए, स्मोकी फ्लेवर में आ जाए। इससे क्या होगा ना, जो चटनी होगी बहुत बढ़िया बेहतरीन बनेगी। तो यहाँ पे हमारा कद्दूकस हो गया, क्या बोलते हैं, लौकी। लौकी खाने से बहुत लोग कतराते हैं, मैं खुद ही कतराती थी, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। बट एक दो रेसिपी ऐसी है लौकी की ना जो सच में बहुत पसंद आती है, जैसे कि कोफ्ता, पराठा, चीला मुझे बहुत पसंद आता है। तो जो लौकी का पानी है हम उसको निकालेंगे नहीं, उसी जो है लौकी में हमने यहाँ पे आधा कप रागी का आटा लिया है और एक कप हमने यहाँ पे लिया है गेहूं का आटा। और अब हम इसमें मिलाएंगे कुछ मिश्रण, जैसे कि यहाँ पे कसूरी मेथी हमने क्रश करके डाल दिया है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, थोड़ा सा हमने हल्दी डाला है, थोड़ा सा हमने रेड चिली पाउडर डाला है, थोड़ा सा हमने डाला है धनिया पाउडर, और साथ में यहाँ पे दो चम्मच क्रश करके यहाँ पे सौंफ डालेंगे। सौंफ का अगर पाउडर है तो वो भी डाल सकते हो। और यहाँ पे क्रश करके हमने एक चम्मच लिया है अजवाइन। जी हाँ गाइस, अजवाइन से स्वाद बहुत बढ़िया आता है और बहुत बढ़िया डाइजेस्ट हो जाता है। साथ में यहाँ पे थोड़ा सा अदरक कद्दूकस कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हमने लिया है एक मीडियम प्याज, साथ में एक हरी मिर्च, क्योंकि हमने रेड चिली पाउडर डाला है ना तो एक ही हरी मिर्च डालेंगे, बच्चों को खाना है। तो बस हमने वो डाल दिया है। अब हमें पानी डाल के इसको गूँथना नहीं है, इसको बस लौकी के ही पानी में गूँथना है। और एक्स्ट्रा आटा थोड़ा सा रख ले, जब आपको लगे गीला है तो आप थोड़ा थोड़ा आटा डाल के इसको गूँथ लीजिए। तो ये देखिए आटा डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ी। हमने यहाँ पे डेढ़ कप आटे में ही एक लौकी को गूँथ लिया।
अब इसमें हम थोड़ा सा तेल लगा के इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख देंगे। इससे क्या होगा ना, पानी बिल्कुल नहीं छोड़ेगा क्योंकि हमने नमक डाला है। तो जब तक यहाँ पे चटनी बनाएंगे इसको हम फ्रिज में स्टोर करके रख दिए हैं। और यहाँ पे अमरूद हमारे अच्छे से पक चुके हैं, वैसे तो पका हुआ है, बस थोड़ा सा भुनना था, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और मैंने ये चटनी पहली बार बनाया, सच में कोई भी पराठे के साथ आप खाएं बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पे इसकी खुशबू इतनी अच्छी लग रही थी कि मैं इसको सूंघने लगी। <laughs> तो यहाँ पे हमने अमरूद को छील लिया है और इसके बाद हरी धनिया ढेर सारा ले लेंगे, अदरक ले लेंगे और साथ में यहाँ पे हरा मिर्चा तीन से चार ले लेंगे। आप चाहे तो लहसुन भी डाल सकते हो। और यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार नमक डाला है और इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के चाट मसाला। चाट मसाला की जगह पे आप आमचूर पाउडर डाल के, बस सिंपल सा है अमरूद की जो चटनी होती है, बट ये टेस्टी लगती है। और इसके बाद इसको हम पीस लेंगे। तो प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हो, प्लीज़ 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 जो है कमेंट किया करिए, मैं हर कमेंट का रिप्लाई दिया करूँगी। तो देखिए यहाँ पे हमारी चटनी बढ़िया अमरूद वाली चटनी बनके रेडी हो गया है। और ये चटनी तो हमने पहली बार बनाया, सच में बहुत अच्छा लगा। मैं अब तक की जो है बस देखती थी कि अमरूद की चटनी कैसे होता था, बट जब मैंने बनाया ना तब मुझे पता चला कि सच में बहुत अच्छा होता है और साथ में ये स्वादिष्ट भी होता है, सेहत के लिए हेल्दी भी होता है और इससे पेट बहुत साफ़ होता है। अमरूद जो खाते हैं ना जो लोग, उसको कब्ज कभी नहीं बन सकता। तो देखिए फ्रिज में से निकाल के लाई हूँ, बहुत ठंडा हो गया गाइस। ठंडी इतनी पड़ रही है, इतनी पड़ रही है कि आज तो मुझे जो है टोपी भी लगा के रखना पड़ा, बहुत ज़बरदस्त वाली ठंडी पड़ रही है। और साथ में ऐसे पौष्टिक से भरा स्वादिष्ट थाली मिल जाए तो वाह, ठंडी में क्या बात है। तो बस हमने यहाँ पे ढेर सारा चक्की बना लिया है और आप इसको किसी भी आकार में बेल सकते हो, मतलब स्क्वायर में या चौकोर में या फिर ट्रायंगल में, जैसे भी आप चाहें, या रोटी में, ये हर तरह से ये बेल मतलब बेला जाता है। बस थोड़ा सा ध्यान, अगर आपको लगे ना कि लौकी थोड़ा सा गीला हो गया तो आप थोड़ा सा आटा डाल के इसको गूँथ सकते हो, बट हमें ज़रूरत नहीं पड़ी। और हमारी ये देखिए गर्मा गर्म बढ़िया बढ़िया पराठा क्रिस्पी। तो आज की जो मेरी डिनर मेनू है यही है, Lauki ka paratha साथ में अमरूद की चटनी। आप एक बार ज़रूर बनाना, सच में आपको खुद ही पता चल जाएगा कितना टेस्टी और कितना यम्मी और साथ में कितना पौष्टिक होता है। बस हाँ, हमने जो यहाँ पर रागी के आटे डाले थे ना, रागी के आटा जो है थोड़ा सा लचीला होता है, गीला होता है, उसको अगर गूँथ के रख दो ना तो वो गीला हो जाता है। बस उसकी वजह से थोड़ा सा जो है ये आटा मतलब जो पराठा मेरा बन रहा है उबड़ खाबड़ बन रहा है, नहीं तो ये गेहूं अगर डाले होते ना तो इससे एकदम परफेक्ट बनता।
तो साथ में देखिए हमने यहाँ पे गर्मा गर्म रिफाइंड लगा के पराठे को बना लिया। इतना क्रिस्प बना था कि आप इसको ऐसे ही खाइए, आपको चाय के साथ बहुत मज़ा आएगा। तो आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हो, बच्चों के लिए हेल्दी रहेगा काफ़ी जो है, और ये स्वादिष्ट भी रहेगा। और इसके साथ हमने यहाँ पे अमरूद की चटनी बनाया है। आप इसको सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ या फिर चाय के साथ, सच में बहुत मज़ा आने वाला है। और ये रही हमारी डिनर। आप लोग को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ इस लौकी को जो पराठे हैं ना शेयर करना। अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, नहीं भी अच्छा लगे तो डिसलाइक कर देना। मुझे पता चल जाए कि कितने लोग मेरी रेसिपी को देख रहे हैं। और सच में जब मैंने यहाँ पे खाया ना, इतना परफेक्ट लग रहा था, इतना टेस्टी लग रहा था। लौकी की जगह पे और भी कोई पराठा होता तो चटनी के साथ सच में बहुत मस्त लगता। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye, take care.